नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel grip knowledge study point पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली दोपहर एक बजे हम लोग SSC GD constable का gk के सेक्शन का एक practice set करते हैं। तो उसी के बढ़ते क्रम में आज हम लोग छठवां practice set करने वाले हैं। मैंने आप लोगों के लिए 25 क्वेश्चन का पूरा एक सेट लिया हुआ है, जो कि आपकी gk का पूरा 25 प्रश्नों का सेट है, जिसके अंदर history, polity, geography, current affair, science सभी टाइप के क्वेश्चंस हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा आप लोग, भारत में पहली बार किस गवर्नर जनरल के समय में तार और रेल सेवा आरंभ की गई थी? आंसर दीजिएगा आप लोग, भारत में पहली बार किस गवर्नर जनरल के समय में तार और रेल सेवा आरंभ की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी के समय तार और रेल सेवा आरंभ की गई थी। लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में अठारह सौ तिरपन ईस्वी में प्रथम रेलवे लाइन तथा अठारह सौ चौवन ईस्वी में तार सेवा की शुरुआत हुई थी। आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में कहाँ की थी? आंसर दीजिएगा आप लोग। स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में कहाँ की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने बम्बई में 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना की थी तथा 1877 ईस्वी में इसका मुख्यालय लाहौर में बनाया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? आंसर दीजिएगा आप लोग, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बलबन सुल्तान नसीरुद्दीन महमूद का प्रधानमंत्री था। नसीरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खां की उपाधि प्रदान की थी और 1265 ईस्वी में वह गयासुद्दीन बलबन के नाम से सुल्तान बना था। याद रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, द्वैध शासन किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट द्वारा लागू किया गया था? आंसर दीजिएगा, द्वैध शासन किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट द्वारा लागू किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्वैध शासन वर्ष 1919 के एक्ट द्वारा लागू किया गया था, जबकि इसकी समाप्ति वर्ष 1935 के अधिनियम द्वारा की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, रिक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? आंसर दीजिएगा आप लोग, रिक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रिक्टर स्केल भूकंप की तरंगों की तीव्रता मापने में किया जाता है। इसकी खोज चार्ल्स रिक्टर ने की थी। याद रखिएगा, इसकी खोज चार्ल्स रिक्टर ने की थी। अगला प्रश्न है, शुष्क बर्फ निम्नलिखित में से किससे तैयार की जाती है? आंसर दीजिएगा आप लोग, शुष्क बर्फ निम्नलिखित में से किससे तैयार की जाती है? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, शुष्क बर्फ कार्बन डाइऑक्साइड से तैयार की जाती है।
अगला क्वेश्चन है, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? आंसर दीजिएगा आप लोग, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, खाद्य ऊर्जा को हम कैलोरी में माप सकते हैं। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, आंसर दीजिएगा आप लोग, फारसी ग्रंथ आईने अकबरी की रचना किसने की थी? बताइएगा, फारसी ग्रंथ आईने अकबरी की रचना किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अकबर के दरबारी इतिहासकार अबुल फजल ने आईने अकबरी की रचना फारसी में की थी। यह पुस्तक पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी से पंद्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी के दौरान लिखी गई थी। याद रखिएगा, आईने अकबरी को पांच भागों में विभाजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? आंसर दीजिएगा आप लोग, भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? तो याद रखिएगा, भारत में मौद्रिक नीति भारतीय रिजर्व बैंक बनाता है। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अल्पकालिक सरकारी प्रतिभूति पत्र को क्या कहा जाता है? आंसर दीजिएगा आप लोग, अल्पकालिक सरकारी प्रतिभूति पत्र को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अल्पकालिक सरकारी प्रतिभूति पत्र को ट्रेजरी बिल कहा जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आंसर दीजिएगा आप लोग, एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जेट इंजन रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्वयं को दूसरा सिकंदर कहने वाला सुल्तान कौन था? आंसर दीजिएगा आप लोग, स्वयं को दूसरा सिकंदर कहने वाला सुल्तान कौन था? याद रखिएगा ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी स्वयं को दूसरा सिकंदर कहता था और वह अपनी बाजार नियंत्रण प्रणाली के लिए जाना जाता था। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? आंसर दीजिएगा आप लोग, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई थी? याद रखिएगा ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, यदि दूध से क्रीम अलग कर दी जाए तो दूध का घनत्व क्या हो जाता है? आंसर दीजिएगा आप लोग, यदि दूध से क्रीम अलग कर दी जाए तो दूध का घनत्व क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यदि दूध से क्रीम अलग कर दी जाए तो दूध का घनत्व बढ़ जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा शासन है, यह कथन किसका है?
तो याद रखिएगा, यह कथन अब्राहम लिंकन का है। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित किस स्थान पर उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र अवस्थित है? आंसर दीजिएगा आप लोग, निम्नलिखित किस स्थान पर उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र अवस्थित है? तो याद रखिएगा, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, श्रीहरिकोटा में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित है? आंसर दीजिएगा आप लोग, निम्न में से कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शुक्र पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह है। इसे भोर एवं सायं का तारा भी कहा जाता है और पृथ्वी की बहन और सबसे चमकीला ग्रह आदि के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, टीका किसकी रोकथाम के लिए नहीं दिया जाता है? आंसर दीजिएगा आप लोग, टीका किसकी रोकथाम के लिए नहीं दिया जाता है? याद रखिएगा, टीका कैंसर के रोकथाम के लिए नहीं दिया जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, डीएनए में पाई जाने वाली शर्करा का नाम क्या है? आंसर दीजिएगा आप लोग, डीएनए में पाई जाने वाली शर्करा का नाम क्या है? याद रखिएगा, डीएनए में पाई जाने शर्करा का नाम हेक्सोज शर्करा है, जबकि आरएनए में राइबोज शर्करा पाई जाती है। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी से टकराने वाला पैराबैंगनी विकिरण किसके अवक्षय के कारण होता है? आंसर दीजिएगा, पृथ्वी से टकराने वाला पैराबैंगनी विकिरण किसके अवक्षय के कारण होता है? याद रखिएगा, पृथ्वी से टकराने वाला पैराबैंगनी विकिरण ओजोन अवक्षय के कारण होता है। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीएडी किसका सूचक है? आंसर दीजिएगा, सीएडी किसका सूचक है? राइट आंसर हो जाएगा, सीएडी कंप्यूटर एडेड डिजाइन का सूचक है। याद रखिएगा, कंप्यूटर एडेड डिजाइन का सूचक है सीएडी। अगला प्रश्न है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? आंसर दीजिएगा, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? राइट आंसर हो जाएगा, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान का संरक्षक किसे माना गया है? आंसर दीजिएगा आप लोग, संविधान का संरक्षक किसे माना गया है? याद रखिएगा, संविधान का संरक्षक उच्चतम न्यायालय को माना गया है। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? आंसर दीजिएगा, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? तो याद रखिएगा, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पंद्रह वर्ष की आयु में राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाला पहला निशानेबाज कौन बना है? आंसर दीजिएगा आप लोग, पंद्रह वर्ष की आयु में राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाला पहला निशानेबाज कौन है? याद रखिएगा, करनाल हरियाणा के अनीस भनवाला ने 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। वह 15 वर्ष की आयु में भारत के स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले निशानेबाज हैं। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, अनीस भनवाला। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। बताइएगा आप लोग इन 25 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना है। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।